हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं techofhamdaan. फ्रेंड्स, आइए आज की वीडियो में डिस्कस करते हैं how to create users in Ubuntu Linux. हम अपने ubuntu ऑपरेटिंग सिस्टम में यूजर्स को कैसे create करेंगे इसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, यूजर्स को हम अपने ubuntu ऑपरेटिंग सिस्टम में दो तरह से create कर सकते हैं, एक तो टर्मिनल के थ्रू यानी cli से और दूसरा gui से। आप अपनी ubuntu ऑपरेटिंग सिस्टम की सेटिंग्स में जाके भी यूजर्स को ऐड और रिमूव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। ubuntu ऑपरेटिंग सिस्टम ओपन कर लेते हैं। ये ubuntu ऑपरेटिंग सिस्टम रहा, इसको लॉगिन कर लेते हैं। ये हमने लॉगिन कर लिया। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं कि अपने टर्मिनल के थ्रू कैसे यूजर्स को create करेंगे, यानी कि cli के थ्रू हम यूजर्स को कैसे create करेंगे। तो हम अपना टर्मिनल ओपन कर लेंगे, राइट क्लिक करेंगे स्क्रीन पे और ये ओपन इन टर्मिनल, यहाँ से हम अपना टर्मिनल ओपन कर सकते हैं। और में भी जाके सर्च में जाएंगे अपनी और यहाँ टर्मिनल लिख देंगे और ये आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। दोनों तरीके से टर्मिनल को एक कमांड टाइप करेंगे, sudo user add और यहाँ पर user का हम नाम देंगे। माना user में techofhamdaan, techofhamdaan और आगे लिख देता हूँ cli। कमांड लाइन से बना रहा हूँ इसलिए मुझे पता रहे कि ये user मैंने कमांड प्रॉम्प्ट से बनाया है, इसलिए मैंने इसका नाम techofhamdaan cli लिख दिया। इसके बाद हम हाइफन एम देंगे, ये हमारा डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी के लिए, फिर हाइफन एस डिफ़ॉल्ट सेल के लिए, फिर यहाँ पर विन और वेस देंगे, स्लैश विन स्लैश वेस। इसके बाद हम हाइफन जी, ये हमारा डिफ़ॉल्ट ग्रुप के लिए होगा, और यहाँ पर यूजर्स। ये लिखने के बाद हम एंटर करेंगे। ये हमने कमांड टाइप कर दी और एंटर कर दिया। एंटर करने के बाद फ्रेंड, यहाँ हमें सूडो का पासवर्ड डालना होगा, मतलब कि इसके रूट का पासवर्ड। तो पासवर्ड टाइप कर देते हैं हम यहाँ पर।
हमने पासवर्ड टाइप कर दिया और एंटर कर दिया। ये हमारा user सक्सेसफुली create हो चुका है, कोई एरर नहीं आया, techofhamdaan cli के नाम से। अब हम इसका पासवर्ड चेंज करेंगे। चेंज क्या मतलब पासवर्ड सेट करेंगे। अभी user create किया है हमने, यहाँ पासवर्ड कहीं भी नहीं दिया। तो हम आइए फ्रेंड देखते हैं पासवर्ड कैसे सेट करेंगे इस user का। फिर कमांड चलाएंगे सूडो पास डब्ल्यू डी और यहाँ user का नाम लिखेंगे techofhamdaan cli और इसके बाद एंटर करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये कमांड टाइप करते ही sudo pass W D techofhamdaan user का नाम दे दिया। ये हमसे न्यू पासवर्ड मांग रहा है, तो हम इसका पासवर्ड सेट कर देते हैं A S D at the rate one two three. आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं जो भी आपकी पासवर्ड स्ट्रिंग चल रही हो। ये हमने पासवर्ड टाइप किया, न्यू पासवर्ड, उसके बाद रीटाइप कराएगा पासवर्ड को, दोबारा एक बार फिर टाइप कर देते हैं पासवर्ड यहाँ पर, और ये पासवर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली। हमारा user भी create हो गया techofhamdaan cli के नाम से, और उसका हमने पासवर्ड भी सेट कर दिया। तो इस तरह से फ्रेंड हम cli से user को create कर सकते हैं, पासवर्ड सेट कर सकते हैं उसका। अब फ्रेंड चलते हैं gui पे। gui से हम कैसे यूजर्स को ऐड करेंगे, create करेंगे। तो अपने यहाँ सर्च में जाएंगे और यहाँ से हम सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाके भी आपको यूजर्स वाला ऑप्शन मिल जाएगा, यूजर्स का। और दूसरा हम डायरेक्ट अपने सर्च में सेटिंग में न जाके यहाँ पर यूजर्स लिख देंगे हम, तो आपको ये यूजर्स वाला ऑप्शन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स हमने जो cli से user create किया था वो देखिए यहाँ हमें शो हो रहा है techofhamdaan cli। इसी नाम से हमने अपने टर्मिनल में जाके user create किया था, वो हमारा create हो चुका है। तो gui में हम ऐड करने के लिए सबसे पहले इसको हम अनलॉक पे क्लिक करेंगे, अनलॉक्ड, इसको अनलॉक करते हैं। अनलॉक करेंगे तो यहाँ पर सूडो का पासवर्ड डालना होगा, यानी कि रूट का। ऑथेंटिकेट पे क्लिक किया, ये हमारा ऑप्शन हाईलाइट हो गया। अनलॉक से पहले ऐड user का ऑप्शन हमें नहीं दे रहा था, मतलब हम create नहीं कर सकते थे, हमने उसको अनलॉक कर लिया और यहाँ से ऑप्शन मिल गया हमें। तो ऐड user पे क्लिक करेंगे और यहाँ देखना होगा मैं स्टैंडर्ड user रखना है, administrator as per your requirement, आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं ऑप्शन, दोनों ऑप्शन है यहाँ पर, स्टैंडर्ड भी create कर सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर भी। यहाँ user का फुल नेम दे देंगे, टेस्टिंग लिख दिया हमने, user नेम भी टेस्टिंग ही रख देते हैं, सेट पासवर्ड कर देते हैं। पासवर्ड ये टाइप कर देते हैं, कंफर्म कर देते हैं। ये यहाँ पर फ्रेंड्स आपको पासवर्ड की स्ट्रेंथ दिखाता है कि ये कितना सिक्योर है, तो इसको आप चेंज भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। जैसे कि मैं यहाँ ए एच डी डालूँगा तो ये वीक दिखाएगा, रेड है इसका मतलब वीक है। और इसको मैं चेंज कर दूँगा स्ट्रिंग को, ये मैंने दूसरी टाइप का पासवर्ड डाल दिया तो ये ग्रीन हो गया, यानी कि ओके है, स्ट्रॉन्ग है पासवर्ड। ये देखिए नीचे पासवर्ड स्ट्रॉन्ग लिखा भी आ रहा है। तो आप ये स्ट्रिंग अपने हिसाब से आप देख सकते हैं। इसको रीटाइप कर दिया पासवर्ड को हमने और यहाँ ऐड पे क्लिक कर देंगे हम। ये हमारा टेस्टिंग user सक्सेसफुली create हो चुका है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप gui से user को ऐड कर सकते हैं और cli से, दोनों तरीके से user को ऐड कर सकते हैं, उसका पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। इसको कैंसिल कर देते हैं और वापस यूजर्स पे हम पहुंच जाते हैं इसको, और ये सिंक होके आ जाएगा हमारा user इसमें। यहाँ से हम user पे वापस आ गए और इस एरो पे क्लिक करेंगे, ये हमारा टेस्टिंग user यहाँ दिख गया। और ये हमारा gui के थ्रू वाला था और ये हमने cli से। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप cli और gui के थ्रू आप यूजर्स को create कर सकते हैं, उनके पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको Like करें, Share करें और चैनल को Subscribe करें। Thanks for watching.